हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। मैं फिर से हाजिर हूँ एक नए वीडियो के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। आई होप कि आप लोगों को पसंद आए। सुबह का टाइम है और इस टाइम का जो मौसम है थोड़ा सा ख़राब हो रखा है। ये देखिए आसमान में कैसे बादल उमड़ रहे हैं और रात में थोड़ा सा बारिश भी हुआ है। और यहाँ पर ये देखिए मंकी महाराज बैठे हैं और ये भी सुबह सुबह घूम रहे हैं। तो हल्का हल्का धूप भी आया है और बादल भी है। तो अब मैं आ गई हूँ किचन में और मुझे आज गाजर का सब्ज़ी बनाना है, गाजर, आलू और मटर का। तो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और यहाँ पर मैं एक पैन को गरम कर ली हूँ। इसमें हम सरसों का तेल डालेंगे और उसके बाद थोड़ा सा जीरा डालेंगे। जीरा जब अच्छा से तड़क जाएगा तो इसमें हम एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और प्याज को थोड़ा सा पका लेंगे। और इसी के साथ हम डालेंगे दो से तीन हरा मिर्च और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। और प्याज जब थोड़ा सा भुन जाएगा तब हम इसमें डालेंगे आलू। तो आलू को हम प्याज के साथ ही भून लेंगे, थोड़ा सा आलू को क्रिस्पी कर लेना है। आलू, मटर और गाजर का सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनता है। तो आलू को हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे और इसके बाद हम डालेंगे हरा मटर। तो मटर को भी हम आलू के साथ भून लेंगे और इस टाइम ठंडी के मौसम में ना सब चीज़ आसानी से मिल जाता है। तो गाजर भी भर भर कर आ रहा है मार्केट में, तो इसलिए मैं सोची कि आलू, मटर और गाजर का सब्ज़ी बनाऊँ। तो यहाँ पर मैं गाजर काट करके डाल दी हूँ, थोड़ा सा इसे मोटे पीस में काटी हूँ। और अब हम इसी के साथ डालेंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर और इन सब चीज़ों को ना हम एक साथ अच्छे से भून लेंगे। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे मसाला। तो मसाले में हम डालेंगे धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। एक कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है तो थोड़ा इसे कलर अच्छा आएगा सब्जी का। और थोड़ा सा हम इसमें गरम मसाला डालेंगे और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। और मसाले को अब हम सब्जी के साथ अच्छे से भून लेंगे। और अब हम ढक करके सात से आठ मिनट तक सब्जी को लो मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे। और सब्जी जब अच्छे से पक जाएगा तब हम इसमें लास्ट में धनिया पत्ता डाल करके सब्जी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए हमारा लाजवाब आलू, मटर और गाजर का सब्जी बहुत ही टेस्टी बना है। और अब मैं किचन का काम समाप्त करने के बाद मैं लग गई हूँ अब रूम का सफ़ाई करने में। तो आज मुझे बेडशीट को चेंज करना है, तो इसीलिए मैं फटाफट पहले किचन का काम समाप्त की और उसके बाद मैं रूम को क्लीन करूँगी।
और यहाँ पर ये आप देख सकते हैं बेड को बच्चे जो है पूरा फैला करके रखे हैं। तो इसलिए मैं पहले फटाफट जो भी चादर वगैरह है उसे मैं फोल्ड करके रख दे रही हूँ। उसके बाद से मैं बेडशीट को चेंज करूँगी। और थोड़ा सा आज मुझे सफ़ाई भी ज़्यादा करना है क्योंकि इस रूम को थोड़ा अच्छे से साफ़ किए हुए कुछ टाइम हो गया है। तो इसलिए आज इस रूम को हम अच्छे से साफ़ करेंगे। और जब भी मुझे बेडशीट को चेंज करना होता है तो मैं एक बार बेड को साफ़ कर लेती हूँ, क्योंकि जो भी थोड़ा सा इस पर धूल मिट्टी जो जमा होगा तो चादर वगैरह पर गिरेगा। तो चादर को तो उठाना है तो इसीलिए मैं थोड़ा इसे झाड़ लेती हूँ और उसके बाद से चादर को उठा लेती हूँ। तो पहले मैं बेड को साफ़ करूँगी, उसके बाद से बेडशीट को उठाऊँगी। अगर मैं एक बार बेडशीट को अच्छे से बिछा देती हूँ, इस तरीके से चारों तरफ़ से मैं दबा करके बिछा देती हूँ और ये बिल्कुल दिन भर में बिल्कुल एक बार भी ख़राब नहीं होता है, ये अच्छे से सेट रहता है। तो एक बार इसे अच्छे से ठीक करना रहता है, उसके बाद पूरे दिन तक इसे बिल्कुल हाथ नहीं लगाना पड़ता है और फिर दूसरे दिन ही इसको ठीक करना पड़ता है। तो इस तरीके से मैं चारों तरफ़ से अच्छे से दबा करके बेडशीट को बिछा लेती हूँ। तो बेडशीट के साथ साथ मेरा पिलो कवर भी लग गया है और ये देखिए मेरा बेड जो है तैयार हो गया। तो इस तरीके से मैं अपने बेडशीट को लगाती हूँ बेड पर और पूरे दिन ये बिल्कुल खसकता नहीं है। और अब हम इसके ऊपर लगा देंगे कंबल। तो अब हम बेड के ऊपर कंबल सेट कर देंगे और कंबल को मैं इस तरीके से सेट करके लगाती हूँ कि जब भी किसी को ओढ़ना हो तो वो आसानी से खोल करके ओढ़ सकता है और बिल्कुल परेशानी नहीं होगी ओढ़ने में। तो इस तरीके से मैं अपना कंबल भी सेट करके लगा लेती हूँ। तो ये देखिए कंबल भी लग गया और ये हो गया मेरा बेड जो है तैयार। तो ये पूरे दिन तक इसी तरीके से सेट रहेगा। तो चलिए जी, बेड तो लग गया और अब हम लगते हैं दूसरे कामों में। तो यहाँ पर जो मैं बेडशीट को उतार करके रखी हूँ, उसे मैं लॉन्ड्री बास्केट में रख दे रही हूँ क्योंकि आज इसे धुलना नहीं है। दूसरे दिन हम इसे धुलेंगे तो इसीलिए मैं इसे लॉन्ड्री बास्केट में डाल दी हूँ। तो अब हमें अगला सफ़ाई करना है स्टडी टेबल का, क्योंकि यहाँ पर भी बच्चे सारे बुक वगैरह फैला करके रखे हैं तो इसे भी हम ठीक कर देंगे। और इसे भी टाइम टाइम पर अगर ना साफ़ करें तो धूल मिट्टी जम जाता है तो इसीलिए इसको भी हमें रेगुलर साफ़ करना होता है। और बच्चों का पढ़ने वाला टेबल है तो इसे साफ़ करना तो ज़रूरी ही होता है।
घर को साफ़ सुथरा रखना ना हम महिलाओं का ही ज़िम्मेदारी बनती है, क्योंकि अगर हम नहीं साफ़ रखेंगे तो कौन रखेगा। बच्चे तो बच्चे होते हैं, बच्चे तो कहीं भी रख देंगे, लेकिन बच्चों को टाइम टाइम से सिखाना भी रहता है कि जो सामान जहाँ से उठाओ वहीं पे रखो, तो घर थोड़ा मैसी कम दिखता है। कोई भी सामान अगर इधर उधर हम रख देते हैं तो टाइम पे मिलता नहीं है और टाइम भी वेस्ट होता है और गुस्सा भी आता है अगर टाइम से नहीं मिलता है तो। तो इसीलिए जो सामान जहाँ रहता है अगर वहीं पे रखा जाए तो टाइम से मिल जाता है और हमें ज़्यादा ढूंढना भी नहीं पड़ता है। और ये वाला जो खिड़की है ये पूरे ठंड बंद पड़ा रहता है, क्योंकि मैं ठंड के मौसम में ना खिड़की को बिल्कुल खोलती नहीं हूँ और बाहर से धूल भी नहीं आता है। थोड़ा भी खिड़की खुलता है तो मुझे घर में बहुत ठंडा लगता है, तो इसीलिए मैं सारे खिड़कियों को बंद करके रखती हूँ ठंड के मौसम में। तो अभी ठंड पड़ रही है तो मैं सारे खिड़कियों को अभी बंद ही रखी हूँ और जब मैं खिड़कियों को खोलूँगी तो अच्छे से उसे साफ़ करना रहेगा, क्योंकि भले बंद रहता है लेकिन धूल मिट्टी से वो गंदा हो ही जाता है। तो ऊपर से इस तरीके से मैं झाड़ लेती हूँ और जब खोलूँगी तो इसे अच्छे से सफाई करूँगी। तो चलिए स्टडी टेबल तो साफ़ हो गया, अब हम थोड़ा बुक भी ठीक ठाक कर देते हैं, क्योंकि बच्चे रोज़ इसमें से बुक निकालते हैं तो वो अपने तरीके से ठीक करते हैं और जब हम सफाई करते हैं तो इसे हम अच्छे से ठीक करके रख देते हैं। बच्चे तो बच्चे ही होते हैं, कितना भी उन, उन्हें ठीक करने को बोलो लेकिन वो सही ढंग से नहीं कर पाते हैं, हमें ही करना पड़ता है। लेकिन थोड़ा बहुत बीच बीच में सिखाते रहना भी पड़ता है ताकि आदत बनी रहेगी। तो यहाँ पर बच्चे जो है बुक को एक बुक खींचते हैं तो कई बुक बाहर निकल जाती है। तो इस तरीके से हम बुक को पहले अच्छे से ठीक कर दे रही हूँ ताकि उन लोगों को पढ़ने में परेशानी ना हो। तो चलिए फ्रेंड्स, बुक को भी मैंने ठीक कर लिया और अब मैं इस ड्रॉल को भी थोड़ा साफ़ कर लूँगी। तो अभी फ़िलहाल इसे मैं परचेज की हूँ, ज़्यादा दिन नहीं हुआ है, तो सफाई करके ही इसमें सामान रखी हूँ। तो आज ना मुझे इस शीशा को भी साफ़ करना है क्योंकि थोड़ा टाइम हो गया है साफ़ किए हुए और बच्चे जब इस देखते हैं ना तो थोड़ा बहुत छू देते हैं तो दाग पड़ जाती है शीशा पे। तो कॉलिंग से इसे भी हम साफ़ कर लेते हैं और अच्छे से साफ़ हो जाता है। जब एक बार हम सफाई करने लगते हैं ना तो लगता है कि इसको भी साफ़ कर ले, इसको भी साफ़ कर ले, तो थोड़ा साफ़ हो जाएगा। यहाँ पर मेरा सिलाई मशीन है तो इसे भी मैं साफ़ कर ले रही हूँ। और यहाँ पर ना मेरी बेटी ड्राइंग बना करके लगाई हुई है, बहुत सुंदर ड्राइंग बनाती है, तो इसे भी मैं साफ़ कर ले रही हूँ।
और अलमीरा को भी साफ़ कर लेते हैं लगे हाथ। तो वही वो होता है ना, जब भी हम सफ़ाई करने लगते हैं ना तो लगता है कि थोड़ा इसे भी हम साफ़ कर लें ताकि साफ़ हो जाए। और इसे हम रोज़ रोज़ साफ़ नहीं करते हैं, इसे हम सप्ताह में एक बार ही साफ़ करते हैं। अगर रोज़ रोज़ इस तरीके से सफ़ाई करने लगेंगे तो पूरा दिन भी कम पड़ जाएगा सफ़ाई करने में। तो इसलिए मैं सप्ताह में ही साफ़ करती हूँ। और ये देखिए, पूरे रूम को हमने चमका दिए हैं, ये अच्छे से साफ़ हो गया है रूम। तो चलिए जी, रूम का तो सफ़ाई हो गया और अब हम करेंगे कपड़े का सफ़ाई। तो यहाँ पर मैं लेकर के बैठी हूँ ढेर सारे कपड़े धोने के लिए और आज मैं छत पे ही अपना कपड़ा धोऊँगी क्योंकि धूप निकला हुआ है। सुबह से तो बादल घिरे हुए थे, लेकिन इस टाइम जो है धूप निकल गया है। तो यहाँ पर मैं बैठ कर के आराम से अपना कपड़ा धो लूँगी और यहीं पे छत पे ही डाल दूँगी। तो इसलिए मैं लेकर के आई कि आज ज़्यादा कपड़ा है तो छत ही पे धो करके और मैं डाल दूँगी इसे। वैसे भी हम बाथरूम में कपड़ा बैठ कर के नहीं धोते हैं, बाहर धोते हैं, बाहर नल लगा हुआ है तो वहीं पर मैं अपना कपड़ा धो लेती हूँ। और आज मैं सोची कि छत पे ही धोऊँगी। और ठंड के मौसम में ना जब धूप निकलता है तो ठंड में बैठ कर के कपड़ा धोने का मन नहीं करता है। तो सारे कपड़े को मैं हाथ से निचोड़ करके उसके बाद में सारे कपड़े को पानी में धो ले रही हूँ और धो करके डाल दे रही हूँ। और आज ना संडे है तो संडे को मैं फ्री होकर के काम करती हूँ कि कोई ज़्यादा वो नहीं रहता है कि बच्चों को स्कूल जाना है तो लेट हो जाएगा तो छुट्टी रहता है तो छुट्टी के दिन मैं आराम से अपना काम करती हूँ। और आज ढेर सारे कपड़े धोने थे तो इसलिए मैं सोची कि आज का दिन ठीक रहेगा क्योंकि मैं तो रोज़ का कपड़ा रोज़ ही धो देती हूँ, उसे रखती नहीं हूँ, लेकिन कभी-कभी कपड़े जो है ज़्यादा हो जाते हैं। तो चलिए जी, सारे कपड़े को तो मैं धो ली हूँ और अब मैं आ गई हूँ नीचे। तो नीचे आने के बाद मैं बेसिन को साफ़ करने में लग गई हूँ और बेसिन के साथ साथ मैं हैंड वाश का जो बॉटल होता है उसे भी मैं साफ़ कर लेती हूँ। और नहाने के पहले न मैं बेसिन एरिया को साफ़ कर लेती हूँ, उसके बाद से मैं नहाती हूँ। तो चलिए इसे भी हम फटाफट साफ़ कर लेते हैं। सारे काम निपटा करके और मैं नहा करके आ गई हूँ छत पे, क्योंकि छत पे धूप निकला हुआ है तो बाल धो ली हूँ। तो बाल जो है अच्छे से सूख जाएगा तो इसलिए मैं छत पे आ गई हूँ। और छत पे आने के बाद मैं सबसे पहले अपने बाल को सुखा लूँगी, उसके बाद से मैं नीचे जाऊँगी। तो सोची कि मैं जब तक मैं छत पे हूँ तब तक कुछ और भी काम कर लेती हूँ।
क्या होता है ना कि हम लेडीज़ को ना खाली बैठने की इच्छा नहीं होती है। जब कोई अगर काम देखता है ना तो सोचते हैं कि पहले उस काम को निपटा ले, उसके बाद से हम आराम से बैठेंगे। तो इस तरीके से पूरे दिन निकल जाता है, लेकिन हमें आराम नहीं मिलती है। तो यहाँ पर मैं जब बैठी तो सोची कि मेरा प्याज जो है ख़त्म हो गया है, छिला हुआ जो फ्रिज में मैं स्टोर करके रखती हूँ। तो सोची कि यहाँ बैठे बैठे मैं प्याज को भी छील लेती हूँ और धूप तो निकला हुआ है, लेकिन हवा इतना तेज़ है, इतना तेज़ है कि आप मेरे बाल से और कपड़े से देख सकते हैं कि कितना तेज़ हवा चल रही है, बहुत तेज़ हवा है। उसके बाद ना मैं नीचे आ गई और इस टाइम ना शाम का टाइम है तो ढेर सारे कपड़े को मैं धो करके धो करके रखती गई हूँ और इतने सारे कपड़े हो गए हैं तो अब मैं बैठ करके इसे फोल्ड कर लूँगी। तो चलिए जी, आज का वीडियो हम यहीं पर एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।